साथियों, मैं शिवेंद्र शुक्ला, उप सरपंच पनगढ़ी। कल वन विभाग और पुलिस टीम ने कहा था कि फंसे हुए गायों को नीचे उतार दिया गया है, जो कि पानी के जगह तक पहुँच जाएँगे, जबकि डेढ़ सौ से सिर्फ़ दो सौ की गहराई में इन्हें पहुँचा दिया गया है। आज भी ये मवेशी बिना रास्ता जाने चूँकि नीचे उतर नहीं पा रहे हैं, भूखे और प्यासे यहाँ पे पड़े हुए इन गायों की हालत ये ख़राब है कि ये पानी नहीं पाएँगे तो आप देख सकते हैं सामने वाली गाय एक आध दिन के अंदर मर जाएगी। पुलिस विभाग और ये वन विभाग दोनों झूठ बोल रहा है। और साथियों, यहीं से सौ मीटर दूरी में पचास गायों की मैथ है, जिसकी मेरे पास वीडियो क्लिप है। और यहाँ से करीब करीब सात आठ सौ मीटर दूरी पे जाएँ तो करीब पचास सौ गायें और भी हैं। ऐसा झूठ का कारनामा है इसी देश में। और यहाँ के विभाग अपने अधिकारियों को कैसी झूठी खबर देता है साथियों। आप देख सकते हैं ये चारों गायें पाँचों, ये एकदम आज भी यहीं पे पड़ी हुई हैं, जहाँ पे कल वन विभाग और पुलिस विभाग ने छोड़ा था। यहीं पे पैरा डाल दिया था और यहीं पे छोड़ा था। आज उस जगह से ये एक फुट भी आगे नहीं जा सकी हैं, चूँकि इनकी हालत ऐसी है। यदि मीडिया भाई आप सब साथ नहीं देंगे तो ऐसी गौ माताओं की हत्याएँ होती ही रहेंगी। यदि ग्राम पंचायत पनगढ़ी में ज़मीन है, यदि यहाँ गौशाला बना दिया जाए तो जो बाहर से मवेशी लेके आते हैं वो यहाँ ढोसेंगे नहीं, चूँकि ग्राम पंचायत में से गौशाला रहेगी तो यहाँ उनको रख लिया जाएगा। यदि गाँव के कुछ लोग मदद करने के लिए कह रहे हैं, यदि प्रशासन थोड़ी बहुत मदद कर दे तो गौशाला निश्चित यहाँ बन सकता है, चूँकि यहाँ ग्राम पंचायत में हमारे बहुत सारी ज़मीनें हैं। आप देख सकते हैं, अब मैं आपको ये खबर भेज रहा हूँ, जितनी जल्दी हो ऊपर तक पहुँचाएँ, जिससे ये गौ माताएँ को तुरंत निकाली जा सकते, नहीं तो ये भूख से और प्यास से मर जाएँगी।